हाय, मैं फिर से आ गई और ये वाली साड़ी मैंने नहीं पहनी। एक्चुअली साड़ी में ना एक पेज आता है ना, उसकी फ़ोटो थी, तो मेरी साड़ी तो रेड कलर की थी पर इस पेज में ग्रीन कलर की थी। मैंने सोचा क्यों ना मौके का फ़ायदा उठाया जाए, तो मैंने वही फ़ोटो चिपका दी। तो आज ये मेरी डेली यूजेस मुझे ना गिफ्ट में मिली है ये साड़ी। डेली यूजेस तो क्या ही पहनूंगी, थोड़ा दिन तो इसको, थोड़े दिन के साल भर तो मैं इसको आने जाने में पहनूंगी। जब तक आने जाने में मैं इसके फॉल की बेइज्जती ना कर दूँ ना, तब तक तो मैं इसको छोड़ने वाली नहीं हूँ। तो अब हम अपनी साड़ी टकिंग पे आते हैं। मैंने हील्स पहनी और मैचिंग का पेटीकोट। अगर मैचिंग का नहीं पहनोगे ना तो साड़ी में बहुत गंदा दिखाई देगा, क्योंकि ये साड़ी रह गई ट्रांसपेरेंट, आपको मैचिंग का पेटीकोट पहनना ही पड़ेगा। तो फर्स्ट राउंड आपको फर्श को टच करता हुआ ही पहनना चाहिए। ऐसे ना हो कि आप सोचो कि मेरी साड़ी गंदी हो जाएगी, मैं फर्श को टच करता हुआ तो नहीं पहनूँ। अजी साड़ी तो गंदी नहीं होगी, पर जब आप चलेंगे ना तो साड़ी ऊपर हो जाएगी, तो आपका पेटीकोट अलग दिखाई देगा, आपकी एड़ियाँ अलग दिखाई देंगी, जो कि गर्मियों में बहुत ज़्यादा फट रही हैं। तो फर्स्ट टक के बाद आती है बारी पल्लू बनाने की। आज मैं पहले पल्लू बना रही हूँ और हर बार <clears throat> बना के थोड़ी थोड़ी प्लेट्स उसको एक सेफ्टी पिन से अटैच कर रही हूँ, क्योंकि कई जो गर्ल्स लेडीज़ होती है वो एकदम सीधी प्लेट्स चाहती है। तो अगर आपको सीधी प्लेट्स चाहिए हो ना तो आप इस तरह से थोड़ी थोड़ी प्लेट बना के आइडिया से और उन्हें एक सेफ्टी पिन से अटैच कर दे। पर इसमें ये बात आपको ध्यान रखने वाली है कि जो ऊपर वाली प्लेट आएगी ना वो थोड़ी बड़ी, क्योंकि अंदर जो छोटी बड़ी प्लेट्स हो जाती है, क्योंकि हम इंची टेप लेके तो नापते ही नहीं हैं, तो वो जो ऊपर वाली थोड़ी सी बड़ी प्लेट होती है ना वो अंदर वाली सारी छोटी बिगड़ी सुधरी हुई सभी को अपने अंदर समा लेती है। तो कुछ इस तरह से मैंने तीन जगह सेफ्टी पिन लगाने के बाद पल्लू को शोल्डर पर रखा है। पहले कमर के राउंड भी घुमाया, ऐसा ना हो आप पहले ही शोल्डर पर रख ले फिर वो बचे हुए फैब्रिक की आप प्लेट्स कैसे बनाएंगे। उसके बाद आपको पल्लू का पार्ट खींच के अपने नाभि से थोड़ा आगे ले जाना है और एक सेफ्टी पिन लगानी है, ताकि अगर आपका पेट निकला हुआ भी है तो भी वो स्लिम ट्रिम लगे, जो कि हम अक्सर चाहते हैं, क्योंकि एक्सरसाइज को हमें टाइम होता नहीं है तो हम कुछ जुगाड़ करके पतले होना चाहते हैं। तो इस तरह से थोड़ी सी जगह छोड़ने के बाद बचे हुए फैब्रिक की आपको झटपट प्लेट्स बना लेनी है और प्लेट्स को एकदम टाइटली पकड़ना है, ऐसा ना हो झटपट के चक्कर में वो छूट जाए, आपका पाँच मिनट का काम पंद्रह मिनट में होगा। उसके बाद आपको प्लेट्स कुछ इस तरह से रीअरेंज करना है और देखना है कि वो फर्श को टच करती हुई होनी चाहिए, ऊपर मत रखना, क्योंकि ये लाइट वेट साड़ी आप ऊपर रखोगे तो वो और ऊपर हो जाएगी। और जो ये पहली प्लेट है ना आपको सामने सामने दिखाई दे रही है, इसको मैंने पैर से दबा लिया है। तो जब आप भी अपनी प्लेट्स बनाएं तो उसको पैर के नीचे दबा लें, क्योंकि अक्सर यही प्लेट वो होती है जो हमारी साड़ी को बहुत गंदा दिखाने में मदद करती है। तो इसको आप पैर से दबा के रखें, इसको धूल चाटने दें। जब तक हमारी प्लेट्स अरेंज ना हो जाए तब तक उसको छोड़ना नहीं है, और प्लेट्स अरेंज होने के बाद, टक करने के बाद फिर उसको छोड़ना है। फिर देखते हैं हमारी साड़ी कैसे छोटी बनती है, क्योंकि अक्सर यही प्रॉब्लम होती है कि एक जो हमारी कमर के इस ये वाला साइड होता है ना, यहाँ से साड़ी ऊपर हो जाती है। प्लेट्स को टक करने के बाद आप यहाँ सेफ्टी पिन लगा दें, क्योंकि मैं तो जब भी चलती हूँ ना मेरी प्लेट्स मेरे पैर के नीचे दब जाती है, तो मुझे तो सेफ्टी पिन लगानी बहुत ज़रूरी है। अगर मैं सेफ्टी पिन नहीं लगाऊँ तो थोड़ी देर में मेरी ये प्लेट्स नागिन डांस करती हुई दिखाई देती है, फिर इन्हें उठा के भागना पड़ता है कि वापस से बनाओ। <laughs> हे भगवान, मुझे इतनी शर्म आती है कि मैं साड़ी भी समर कोट पहन के पहनती हूँ, बट क्या करूँ, मुझे बहुत शर्म आती है, मैं बहुत शर्मीली हूँ ना। उसके बाद आपको शोल्डर पे प्लेट्स लग, प्लेट्स नहीं, आपको पिन लगानी है। जब मैं नई नई आई थी मुझसे पिन नहीं लगती थी, तो मैं आगे की तरफ पिन लगाती थी, जिससे क्या होता था पीछे से साड़ी और आगे आ जाती थी और मैं एकदम नई नवेली गुड़िया सी दुल्हन लगती थी। तो अब थोड़ी हैबिचुअल हो गई हूँ, तो आपको भी क्या करना है, ब्लाउज़ को पीछे से आगे खींचना है और फिर शोल्डर की पिन लगानी है। अगर आपकी भी शोल्डर की पिन पीछे नहीं लगती है, शोल्डर के पीछे ही लगनी चाहिए, थोड़ी सी पीछे, ज़्यादा पीछे तो हम कैसे लगाएंगे, इतना बड़ा तो हाथ भी नहीं है। सो फाइनली साड़ी ड्रैपिंग हो चुकी है और अगर आप भी ऊपर की कंधे की प्लेट के बाद नीचे वाली भी एक सेफ्टी पिन लगाते तो लगा सकते हो, एज you choice. और फ्री पल्लू में भी ऐसे ही आपको ब्लाउज़ को ऐसे खींचना है ताकि उसकी <clears throat> उसकी कुछ नहीं, वो बस आ जाए आपके हाथ में और छोड़ने के बाद वो साड़ी की पिन जो है वो पीछे हो जाए। अब ऐसे तो हम माता रानी बन के घूम नहीं सकते क्योंकि साड़ी का पल्लू बार बार जाएगा और बहुत अनकंफर्टेबल रहेगा। तो इस चीज़ को कंफर्टेबल करने के लिए इसके दो जुगाड़ हैं। आपको दोनों में से जो भी सुविधा अनुसार सही लगे आप वो अपना सकते हैं। तो पहला जुगाड़ ये कहता है कि जो नीचे वाली इसकी प्लेट है ना, आप ऐसे भी कर सकते हैं, पर आपको बस ऐसे ही रखना पड़ेगा टूटे हुए हाथ की तरह। तो इस नीचे वाली प्लेट को आपको उठाना है ऐसे के ऐसे और ऊपर वाली प्लेट के पास ले जाके पिन कर देना है, ताकि जो बीच की प्लेट्स बनाने की झंझट ही मिटे और वो आपके शोल्डर पर आ जाए और आपका पेट भी दिखाई ना दे। <clears throat> अगर आप प्रेगनेंसी में हैं तो उसमें भी ये वाली जो ट्रिक थी वो मदद करेगी। अब वो ट्रिक आपको नहीं पसंद आती है तो आप क्या करिए, छोटी छोटी प्लेट्स बनाएं जितने की आपकी बॉर्डर है उससे ज़्यादा बड़ी नहीं बनानी है। आप सोचो कहीं शोल्डर पे हम वैसे बनाते वैसे बना दें, नहीं नहीं नहीं, पाँच छः करके प्लेट्स बनानी है कि ऊपर तक आ जाए, वहाँ एक सेफ्टी पिन लगानी है और वापस अपने ठाकुर वाला हाथ घुमा लेना है और अपने इस हाथ को ऐसे ही रखना है, ऐसे ही। इस साड़ी का लुक ऐसे ही अच्छा आता है और आप जब तक अपना हाथ ऐसे नहीं रखेंगे तब तक ये साड़ी भी अच्छी नहीं लगने वाली। मतलब इस तरह से साड़ी, तो इस तरह से हम फ्री पल्लू साड़ी पहन सकते हैं। और अगर आपको ठाकुर की तरह हाथ नहीं रखना है तो यहाँ आजकल बहुत सारे बेल्ट आते हैं गोल्डन कलर के, सिल्वर कलर के, तो वो बांध सकते हैं, जिससे आप अपने दोनों हाथों को सीधे करके काम कर सकते हैं। अब पल्लू की प्रॉब्लम है, पीछे भी पल्लू फ्री रहता है, तो आगे अगर आपने चूड़ी, ब्रेसलेट कुछ भी पहन रखा है ना, तो उसमें से ले जाकर एक सेफ्टी पिन से उसको अटैच कर दें। खुद से सेफ्टी पिन लगाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, मुझे भी थोड़ी सी प्रॉब्लम आई थी और ये पल्लू इतना बड़ा था कि मेरे सैंडल के नीचे दब गया। तो जब भी आप फ्री पल्लू ले तो ज़्यादा लंबा ना ले, क्योंकि वो चलते वक्त पीछे वाले सैंडल्स में दब जाएगा और आप आगे जाके मिट्टी को खाते हुए दिखेंगे।
हाँ, आप एक काम करें, आप यहाँ से सीधा जाएं, बिल्कुल सीधा, और आगे सीधा पहाड़ में चले जाएं। जी, मुड़ के नहीं देखना।
अजी मैं तो मजाक कर रही थी, रील बना रही थी, पता नहीं इस वीडियो में कहाँ से आ गए, तो मैंने सोचा रहने दो। सो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो कमेंट करके ज़रूर बताना। Thanks for watching, bye.